हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग दोस्तों। इस वीडियो में हम लोग SSC MTS exam 2023 के ऑल शिफ्ट में पूछे जा सकने वाले जीके जीएस व करंट अफेयर्स के संभावित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों ये वीडियो हमारा आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले प्रश्नों के टॉपिक्स, प्रश्नों के लेवल व ट्रेंड को पूरी तरह से ध्यान में रखकर बनाया गया एक महत्वपूर्ण वीडियो है। तो दोस्तों आप लोग इन्हें कॉन्स्टेंट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि जीके जीएस व करंट अफेयर्स के टॉपिक से आप लोग एग्जाम में अच्छे से अच्छा परफॉर्म कर सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन संभावित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया? बार बार पूछा गया, वनडे एग्जाम का फेवरेट क्वेश्चन है दोस्तों। राइट आंसर होगा इसका, बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा शुरू किया गया था। अगला क्वेश्चन है, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो इस शहनाई से है। अगला क्वेश्चन है, उस्ताद जाकिर हुसैन का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो ये तबला वादक हैं। और दोस्तों शिव कुमार शर्मा का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो ये संतूर वादक है। ध्यान रखेंगे दोस्तों, तीन क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे महत्वपूर्ण दोस्तों वाद्य यंत्र से कवर कर रहे हैं, जो कि दोस्तों आपके हर शिफ्ट में यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। दोस्तों इस वीडियो में ऐसे बहुत सारे प्रश्नों को शामिल किया गया है जो कि दोस्तों आपके एसएससी जीडी, एसएससी सीजीएल व सीएसएससी सीएचएसएल में पूछे गए हैं, वह बार बार रिपीट भी हुए हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में वर्तमान के सॉलिसिटर जनरल कौन है? करंट का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के सॉलिसिटर जनरल बताने वर्तमान में तो तुषार मेहता है। अगला क्वेश्चन है स्टेटिक जीके का, आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? राइट आंसर होगा सिकंदर लोदी ने। आगे चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लावड़ी किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? राइट आंसर होगा महाराष्ट्र का। दोस्तों प्रमुख वाद्य यंत्र, शास्त्रीय नृत्य एवं लोक नृत्य, प्रमुख ट्रॉफीज, आगामी खेल प्रतियोगिता, प्रेजेंट टाइम में जो खेल प्रतियोगिताएं हुई हैं, ये सब दोस्तों आप लोगों के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रहेंगे। यहाँ से दोस्तों आपके हर शिफ्ट में क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। कुछ दोस्तों हम लोग शास्त्रीय नृत्य व लोक नृत्य के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे ध्यान रखिएगा दोस्तों, कथकली हो गया, ओणम हो गया और मोहिनीअट्टम हो गया, ये तीनों केरल के हैं। भरतनाट्यम तमिलनाडु का है, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है, यक्षगान कर्नाटक का है, लावड़ी महाराष्ट्र का है, बिहू असम का है, गिद्धा व भांगड़ा ये पंजाब का है, डांडिया व गरबा ये दोस्तों गुजरात का है। उसके बाद दोस्तों कथक उत्तर भारत विशेषकर उत्तर प्रदेश का है। इसके अलावा दोस्तों और भी जैसे जैसे हम लोग दोस्तों आगे बात करते रहेंगे इस पर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एशियन कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता है? राइट आंसर होगा भारत ने। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों ध्यान रखेंगे, प्रसिद्ध लोक नृत्य है दोस्तों घूमर, ये राजस्थान का है। अगला क्वेश्चन है, सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? राइट आंसर होगा ज्योतिबा फूले ने। दोस्तों प्रमुख समाज सुधारक, ये भी आप लोगों का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा, जिसमें छह सात मुख्य रूप से दोस्तों जहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक है दोस्तों ब्रह्म समाज, इसकी स्थापना 1828 ईस्वी में राजा राम मोहन राय के द्वारा की गई थी। एक है प्रार्थना समाज, इसकी स्थापना आत्माराम पांडुरंग ने की थी। एक है दोस्तों रामकृष्ण मिशन की स्थापना, इसकी स्थापना स्वामी विवेकानंद ने अपने आध्यात्मिक गुरु रामकृष्ण परमहंस के नाम से अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। इसके अलावा दोस्तों एक है आर्य समाज, इसकी स्थापना अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा बम्बई में की गई थी और इनकी एक प्रसिद्ध कृति है सत्यार्थ प्रकाश, वहाँ इन्होंने वेदों की ओर लौटो का नारा भी दिया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, बगलिहार जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है? राइट आंसर होगा चिनाब नदी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 करंट में दोस्तों कुछ पुराने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ऐसे क्वेश्चंस को भी आप लोग पूरी तरह से कवर करने का प्रयास करें। क्वेश्चन है, फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 का आयोजन कहाँ पर हुआ? तो भारत में हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओपेक देशों का संबंध किससे है? तो दोस्तों ओपेक तेल निर्यातक देशों का एक संगठन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 का आयोजन कहाँ पर हुआ? तो ये अमेरिका में हुआ। और नीली क्रांति का संबंध किससे है? तो ये मत्स्य उत्पादन से। सारे क्वेश्चन दोस्तों बार बार रिपीट होते रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थॉमस कप 2022 का विजेता कौन है? तो भारत है। कौन है? भारत है। तो 2022 से दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पे तीन क्वेश्चन कवर किए, थॉमस कप, एक है दोस्तों विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 और फीफा अंडर 17 महिला की विश्व कप 2022। उसके अलावा दोस्तों एक हम लोग करंट का देखें, एशिया कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता? तो भारत ने जीता है। आगे चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, तानसेन किस मुगल सम्राट के दरबार के संगीतज्ञ थे? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है स्टेटिक जीके का दोस्तों। तानसेन किस मुगल सम्राट के दरबार के संगीतज्ञ थे? तो ये अकबर के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास परिषद यानी कि एनडीसी की स्थापना कब हुई थी? राइट आंसर होगा उन्नीस सौ बावन में। अगला क्वेश्चन है, दुलहस्ती परियोजना किस नदी पर संचालित है? तो ये चिनाब नदी पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, ये दोस्तों बनाया गया योजना है, current related most important question है दोस्तों। हाल ही में किस राज्य द्वारा महिलाओं को प्रतिमाह एक हजार रुपये प्रदान करने की लाडली बहना योजना प्रारंभ करने की घोषणा की है? तो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा किया गया। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट, सोज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? राइट आंसर होगा भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है। ये अगर पनामा नहर के बारे में बात करें दोस्तों तो यह अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों फंडामेंटल राइट्स यानी मूल अधिकार से है। क्वेश्चन है, उपाधियों का अंत किस अनुच्छेद में आता है? तो अनुच्छेद 18 में आता है। एक और मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों, अस्पृश्यता का अंत, जो कि अनुच्छेद 17 में आता है। दोनों ध्यान रखेंगे दोस्तों। आगे चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, 2022वां फीफा वर्ल्ड कप, क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा, 22वां फीफा वर्ल्ड कप में कुल कितने टीमों ने हिस्सा लिया? तो टोटल 32 टीमों ने हिस्सा लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोयना जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? तो ये महाराष्ट्र राज्य में संचालित है। अगला क्वेश्चन है, राधा रेड्डी किस नृत्य से संबंधित है? तो ये कुचिपुड़ी से है। और कुचिपुड़ी किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? आंध्र प्रदेश का। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सेना द्वारा ऑपरेशन सद्भावना का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये लद्दाख में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? तो ये संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ऊर्जा सप्ताह 2023 का उद्घाटन बेंगलुरु में किसके द्वारा किया गया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया है। कहाँ पे दोस्तों? तो बेंगलुरु में। ये भी ध्यान रखेंगे, क्वेश्चन को पलट कर भी दोस्तों पूछा जाता है। आगे चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वंदे भारत एक्सप्रेस नाम सुने होंगे आप लोग, चलाने वाली पहली महिला लोको पायलट कौन बनी है? तो सुरेखा यादव हैं। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। दोस्तों इसके अलावा हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES के द्वारा Uttar Pradesh police constable, Bihar police constable, Delhi police constable, UPPSC RO ARO, UP triple S C PET व यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा आयोजित होने वाली विभिन्न वैकेंसियों के टेस्ट सीरीज व मॉडल पेपर दिए जा रहे हैं। तो दोस्तों अगर आप लोग इनकी इनके कंपटीटर हैं, एक अच्छी प्रिपरेशन चाहते हैं तो आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को सब्सक्राइब जरूर करें। एक बात और दोस्तों, इन सभी वैकेंसियों से संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए या डाउट्स हैं तो आप लोग हमें कमेंट कर सकते हैं, आपके कमेंट का रिप्लाई दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर निर्मित है? ये सतलज नदी पर है। लोकेशन की बात करें तो पंजाब राज्य होगा। अगला क्वेश्चन करंट का है, एस सी एस टी के आरक्षण को कितने वर्ष के लिए बढ़ाया गया? तो टोटल 10 वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 के विजेता कौन है? तो बद्री नारायण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण दिवस आप लोग जानते होंगे कब मनाया जाता है? तो ये 5 जून को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, पुरुष हॉकी विश्व कप 2023, क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा, पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का खिताब किस देश की टीम ने जीता? तो जर्मनी ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो सिक्किम राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, शिमला समझौता किन दो देशों के मध्य हुआ था? तो यह भारत व पाकिस्तान के मध्य में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो टोटल 12 अनुसूचियां हैं, ध्यान रखेंगे आप लोग। आगे चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सरकारिया आयोग संबंधित है, तो सरकारी आयोग किसको लेकर बनाया गया था? केंद्र संबंधों को लेकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो नई दिल्ली में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, अनुच्छेद 32 का संबंध किससे है? तो ये संवैधानिक उपचारों के अधिकार से, यानी हमारा छठा मूल अधिकार है। अब यहाँ पे थोड़ा सा चर्चा कर लेंगे दोस्तों।
भारतीय संविधान के अनुच्छेद 12 से लेकर 35 तक मूल अधिकारों का वर्णन है। प्रारंभ में सात मूल अधिकार थे, लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार से हटाकर एक विधिक अधिकार बना दिया गया और अनुच्छेद 300 का में जोड़ दिया गया। तब से यानी कि वर्तमान में टोटल मूल अधिकारों की संख्या छः है। बारह में राज्य की परिभाषा दी गई, तेरह में इनके कार्य से संबंधित चीजें दी गई हैं, चौदह से हमारे राइट शुरू होते हैं, चौदह से अठारह समानता का अधिकार चलता है, उसके बाद उन्नीस से बाईस स्वतंत्रता का अधिकार चलता है, तेईस और चौबीस है शोषण के विरुद्ध अधिकार, पच्चीस से अट्ठाईस है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, उनतीस और तीस में है संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार, और अनुच्छेद बत्तीस इकतीस खाली है दोस्तों, क्योंकि प्रारंभ में संपत्ति का अधिकार इसी में था, जो कि यहाँ से हटाकर एक विधिक अधिकार बना दिया गया, और बत्तीस में है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जो कि हमारा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है अटल, और ध्यान रखेंगे दोस्तों मूल अधिकार भारतीय संविधान का भाग तीन है। अगला क्वेश्चन है अटल पेंशन योजना किस उम्र के लिए है? तो अट्ठारह से चालीस वर्ष के लिए है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सैनिक गठबंधन नाटो यानी कि नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन इसका पूरा नाम है, का इकतीसवां सदस्य देश कौन बना है? तो फिनलैंड है। करंट का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस केंद्र शासित प्रदेश की साक्षरता दर सबसे अधिक है? तो लक्षद्वीप की है। कहाँ की है? लक्षद्वीप की है। और राज्य की बात करें तो किस राज्य की साक्षरता दर सबसे अधिक है दोस्तों? जनगणना 2011 से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे दोस्तों, जिसमें आप लोगों का जनसंख्या घनत्व रहेगा, लिटरेसी रहेगी, किस राज्य में सबसे ज़्यादा है, किस राज्य में सबसे कम है, किस केंद्र शासित प्रदेश में सबसे ज़्यादा है और किस केंद्र शासित प्रदेश में सबसे कम है, ऐसे क्वेश्चन दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के महान्यायवादी किस अनुच्छेद में आते हैं? तो अनुच्छेद 76 में आते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। आगे चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन, सौर गठबंधन का नवीनतम हस्ताक्षरकर्ता राष्ट्र कौन सा है? तो कांगो गणराज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीतल किन धातुओं का मिश्रण है? तो तांबा तथा जस्ता का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य में ऊर्जा उत्पन्न होने का स्रोत तो नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया है। अगला क्वेश्चन, फुटबॉल ग्राउंड में दोनों गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है? तो 16.5 मीटर होती है। दोस्तों ऐसे भी डीपली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एशिया का पहला फ्लोटिंग फेस्टिवल कहाँ आयोजित किया गया? तो ये मंदसौर मध्य प्रदेश में किया गया। अगला क्वेश्चन है, आगा खां कप किस खेल से संबंधित है? तो ये हॉकी से है। प्रमुख ट्रॉफी से दोस्तों व्यक्तियों से संबंधित, ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि किस खेल से कौन सी ट्रॉफी संबंधित है, कौन से व्यक्ति किस खेल से संबंधित है। आगे चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इंडियन मिलिट्री एकेडमी कहाँ पर स्थित है? तो ये देहरादून में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंसुलिन की कमी के कारण होने वाला रोग तो डायबिटीज है। अगला क्वेश्चन, हितोपदेश नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो विष्णु शर्मा है। और सीरीज का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों करंट का है, विश्वकर्मा कामगार कल्याण योजना किस राज्य ने शुरू किया है? तो राजस्थान राज्य के द्वारा शुरू किया गया है।
तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न जिसको हम लोगों ने यहाँ पे सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़ें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.